आप सभी का मैं LTS में स्वागत करता हूं। तीन कमेंट्स लेंगे और तीन कमेंट्स के आधार पे हम वीडियो बनाएंगे। और पहला कमेंट्स हम ले लेते हैं विकास जी का। यहाँ पे लिखा है, आपके पास ज्ञान है और वो दूसरों के देने से बढ़ेगा, एक दिन आपकी नेटवर्थ भी अनगिनत होगी। मैंने आपके वीडियोस देखे और Bajaj Finance के स्टॉक में निवेश किया था, आज 60% प्रॉफिट पे बैठा हूँ। Thank you for giving us valuable information. I am big fan of your explanation tactics. Thank you Vikas ji. इसी तरीके से आप जो है वीडियो भी देखिए और सीखिए, साथ ही साथ निवेश अगर आप करते रहेंगे तो आपको बेनिफिट भी मिलता रहेगा। आप अपनी सूझबूझ के हिसाब से आपने निवेश किया था, हालांकि मैं बताता हूँ पब्लिकली हूँ, परंतु उनमें से कुछ लोग जो है अपनी रिसर्च करके अगर कोई स्टॉक ख़रीदते हैं तो ज़रूर उन्हें लाभ होता है। इसलिए मेरी शुभकामनाएं आपको, आपको फ़ायदा हो रहा है। धन्यवाद। यहाँ पे टुनटुन यादव साहब ने कहा कि सर आपको मैं जानता नहीं पहचानता नहीं, बट आपकी वीडियो देख के लगता है कि आप अच्छे जानकारी देते हो और आप पे अपना आप पे अपने माता पिता के बाद सबसे ज़्यादा भरोसा करता हूँ, क्योंकि मैं अपनी मेहनत की कमाई के पैसे लगाता हूँ आपसे मोटिवेट होके और आपकी जानकारी के तौर पर। मैं एक मिडिल क्लास की फैमिली से हूँ और और मेरे सपने बहुत बड़े हैं और बड़ा कर और बड़ा बनने के लिए पैसे की ज़रूरत है। पर प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है कि आप मुझे कमेंट्स का रिप्लाई दें और बताएं stock market पर मैं भरोसा करूं या ना करूं, क्योंकि दिल में एक ही क्योंकि दिल में डर होता है जब मेहनत की कमाई लगाते हैं। तो सर बिल्कुल यादव जी, मैं समझ सकता हूं कि तो जाहिर सी बात है जो हम रिटेल निवेशक कहीं ना कहीं से इंतजामात करके वो पैसे निवेश करते हैं ताकि जो है हमें फ़ायदा मिल सके, और कभी-कभी नुकसान भी हो जाता है थोड़ी सी अधूरी जानकारी होने की वजह से या प्रॉपर market को ना समझ पाने की वजह से। पर यादव जी मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि पहले आप जो है म्यूचुअल फंड में निवेश करना शुरू कीजिए। म्यूचुअल फंड्स में क्या होता है कि आप थोड़ी-थोड़ी पूंजी लगाएंगे, उसमें फंड मैनेजर होते हैं, आप अपने तरफ से लगाते हैं, शेयर मार्किट में डायरेक्ट निवेश करना चाहते हैं तो ज़रूर स्टडी भी करते जाएं और थोड़ी-थोड़ी पूंजी अपने फेवरेट स्टॉक्स पे, जो हम फंडामेंटल बताते हैं किसी कंपनी के, या आप भी जानते होंगे बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिनके आप प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, जिनको आप देखते हैं, उनके भी फंडामेंटल्स जानिए और उस कंपनी के बारे में जानिए। समय-समय पे हम भी बताते रहते हैं। तो आपको लगे तो फिर उसमें थोड़ा-थोड़ा निवेश करना शुरू कीजिए और एक बारी आपके जब हाथ साफ हो जाएंगे, मान लीजिए जैसे आप ड्राइविंग सीख रहे हो, गाड़ी सीख रहे हो, तो धीरे-धीरे प्रैक्टिस हो जाती है और आप अच्छे से जो है गाड़ी चला पाते हैं। उसी तरीके से शेयर मार्किट में धीरे-धीरे समझने जानने के बाद एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको लगेगा कि हाँ अब मैं थोड़ा सा निवेश कर सकता हूँ, मुझे अब उतार चढ़ाव का market का समझ है और लंबी अवधि के लिए आप एक अच्छे निवेशक बनिए तो ज़रूर आपको फ़ायदा मिलेगा, आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। मेरी शुभकामनाएं। अगला कमेंट है यहाँ पे, यहाँ पे मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी सीनियर हैं और वो अपनी जो है पर्सनल चीज़ें शेयर कर रहे हैं, तो इसलिए मैं उनका नाम नहीं लूँगा और मैं उनका जो मैसेज है उसको मैं शॉर्ट फॉर्म में आपको बताने की कोशिश करूँगा। इन महाशय की उम्र जो है चौवन साल की है, पेशे से ये वकील हैं, धर्मपत्नी इनकी जो है गवर्नमेंट जॉब पे हैं, टीचर हैं, अध्यापिका हैं।
और उनका रिटायरमेंट 2032 में होने को है, लेकिन वो पेंशन स्कीम में नहीं है। एक सुपुत्र है, एक कन्या है, तीसरी कक्षा में पढ़ रही है और जो इनका पुत्र है वो अपने ग्रेजुएशन के अंतिम वर्ष में है। इनका जो इन्वेस्टमेंट है, इनकी वाई इनकी धर्मपत्नी का जो इन्वेस्टमेंट है डेढ़ लाख रुपए पीपीएफ में, एक लाख एलआईसी में, दस हज़ार रुपये एसआईपी एसबीआई म्यूचुअल फंड्स में है, पचास हज़ार रुपये जो है एलआईसी की इनकी जो है हर सालाना किस्त जाती है। इन्होंने कहा है आगे कि मेरी लाइबिलिटी को आप समझ गए होंगे, बिटिया की शादी और बारह साल बाद जीवन यापन कैसे होगा। आपसे मैं जो शेयर कर रहा हूँ, आपसे जो मैं शेयर कर रहा हूँ सिर्फ अपनी धर्मपत्नी के अलावा किसी से नहीं शेयर किया है, क्योंकि आप अच्छे हृदय के इंसान मालूम पड़ते हैं। मुझे ईश्वर में अगाध आस्था है जिसने आपको मुझसे मिलवाया है। मैं पाँच लाख रुपए निवेश करना चाहता हूँ, अगर आप दिशा निर्देश करें प्लीज़ बुरा मत मानना, क्योंकि आप पर मैं अननेसेसरी बर्डन दे रहा हूँ। बड़े हो तो आपको प्रणाम, अगर आप छोटे हैं तो आपको आशीष। इन्होंने ऐसा कहा है तो ज़रूर मैं भी आपको प्रणाम करता हूँ सर, और ज़रूर है मैं जितनी मेरी समझ है, जितनी समझ बूझ है, मैं आपको अपने हिसाब से बताने की कोशिश करूँगा। आपने जो बताया कि जो आपकी स्कीम्स हैं एलआईसी में चाहे चल रही हो, चाहे आप म्यूचुअल फंड में भी लगातार निवेश कर रहे हैं एसआईपी मोड पर, डेढ़ लाख जो पीपीएफ में भी धर्मपत्नी जी का जा रहा है, ये सारी चीज़ें कंटिन्यू रखिए, अच्छी हैं। अब आप ये कह रहे हैं कि जो है आपको बारह साल बाद, तो मैं आपसे कहूँगा कि जो आज का समय है आपको बच्चे की शादी की टेंशन नहीं लेनी, आप तो अच्छी तालीम उसे दिला ही रहे हैं या दिलाएंगे। साथ ही साथ कुछ कंपनियों के मैं स्टॉक्स आपको बताऊंगा, साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आप किस मोड पे जो है आप निवेश कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। पाँच लाख एक साथ डालने की आवश्यकता आपको नहीं है कि पूरा पैसा आप कभी एक साथ market में ना डालें। इसी पाँच लाख को आप साल दो साल में एसआईपी मोड पे डाल सकते हैं। एसआईपी मोड का मतलब ये नहीं कि आप एक एसआईपी स्टॉक एसआईपी शुरू कर दें। आपको जब भी लगे कि market में थोड़ी सी गिरावट आई है, आप फिर से बाइंग करें तो एक आपका जो प्राइस है वो एवरेज हो जाएगा। यहाँ पे वकील साहब मैं आपका जो है समय ज़्यादा न लेते हुए फटाफट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि आपके जो प्रश्न है हो सकता है कि सिमिलर प्रश्न और बहुत सारे जो आपके समकक्ष के लोग हैं उनके भी हों, तो इस वजह से मैंने वीडियो बनाया है आपका टॉपिक लेके। अब जो है शेयर मार्किट में आप रिटायरमेंट अच्छे से व्यतीत करना चाहते हैं, मैं समझ गया, आप और अपनी पत्नी सहित। बेटे की भी जॉब लगी जाएगी, जिस प्रकार से आपने बताया कि बीटेक वगैरह कर रहे हैं, और बिटिया भी छोटी है, एक समय के बाद जो है वो भी अपना स्टार्टअप या जो भी एक शादी वगैरह की सारी जिम्मेदारियां हो जाएंगी। यहाँ पे एक चीज़ समझना है कि जो हम पिछले कई वर्षों से जो हमारा शेयर मार्किट जो 40 वर्षों से आज तक ग्रोथ दिखा पाया है, वही आप मान के चलिए कि आने वाले 10 वर्षों में उतनी ग्रोथ की संभावना की जा रही है। क्योंकि पहले तो आपको पॉजिटिव होना पड़ेगा, पहले तो आपको भारत के जो युवाओं पे विश्वास करना पड़ेगा, भारत की कंपनियों पे विश्वास करना पड़ेगा, भारतीय बाज़ार पे विश्वास करना पड़ेगा। आपने देखा होगा कि मार्च में करीब पच्चीस हज़ार के आसपास इंडेक्स हमारा sensex पहुंच गया था, आज 50,000 टच कर चुका है। तो जो लोग माल बेच के बैठ गए थे इस प्रतीक्षा में कि जो है और गिरावट की संभावना है, क्योंकि लॉकडाउन है, पूरी दुनिया बंद है, तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा, जीडीपी नेगेटिव चली गई है, तो कहीं ना कहीं अगर उन्होंने उस समय ख़रीदारी नहीं की है, बजाय होल्ड के उन्होंने अगर बेच दिया है, और उनका भी मानना अपना सही था, ऐसा नहीं कि वो गलत थे, उनका भी मानना सही है, उनका भी सोचना सही था, परंतु market उनके फेवर में नहीं गई। तो जिन्होंने बेचा होगा, आज market एक तरफा भागी और देखिए 50,000 टच कर चुकी है। तो बड़ी बड़ी जो लार्ज कैप कंपनियां थी या जो भी जी कंपनियां थी जिनमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल था, वो अपना जो है पुराना रेट वापस आ चुकी हैं और वो आगे भी बढ़ चुकी हैं। जिन्होंने बेचा नहीं, उस समय कैसे भी करके कुछ पैसे अरेंज करके और भी market में डाले हैं, तो आज वो मुनाफा पे बैठे हैं, काफ़ी अच्छा खासा पैसा बना चुके हैं। लेकिन जो लोग नए निवेशक उस समय घुसे हैं, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, इस समय अगर उन्होंने अच्छी कंपनियों में निवेश किया है तो आज उनको काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा हो रहा है और वो जो उत्साह है उनमें देखने को मिलता है। और इसी प्रकार का जो अभी हमने कमेंट्स पढ़ा, अभी जो हमने एक कमेंट्स पढ़ा हमारे एक सब्सक्राइबर का, उन्होंने कहा कि Bajaj Finance में उनको 60% ज़्यादा का प्रॉफिट हो रहा है। तो ये है कि जो लोग नए लोग निवेशक इसमें आए हैं उनको भी काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा, वो एक्साइटेड है। अब उनसे मेरी यही गुजारिश है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा नहीं पता है फंडामेंटल के बारे में तो ये जानना शुरू कर दीजिए कंपनियों के बारे में। यहाँ पे कुछ सेक्टर्स मैंने सेलेक्ट किए हैं, उस कुछ सेक्टर्स के कुछ कंपनियों को सेलेक्ट किया है। मेरा ऐसा मानना है कि जो मेरी वॉच लिस्ट में कंपनियां हैं मैं उनको आपके समक्ष रख रहा हूँ। थोड़ी सी मेहनत आपको ये करनी पड़ेगी कि उन कंपनियों में से जो भी आपको कंपनियों का चुनाव करना हो, करंट वैल्यूएशन देख के। बाकी इन कंपनियों में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, प्रॉफिट लगातार आता है, आगे भी आने वाला है और आगे भी बढ़ती रहेंगे। तो आपको अपना जो एक्सपोजर रखना है, जो, जो भी आपके पैसे हैं, जो भी आपकी पूंजी है, उसका 50% जो है लार्ज कैप कंपनियों में सम्मिलित कीजिए। बाकी का जो 50% है उनको जो है डिस्ट्रीब्यूट कीजिए स्मॉल कैप, मिड कैप कंपनियों में, ताकि जो है ज़्यादा ग्रोथ भी मिले, कैपिटल गेन भी ज़्यादा मिले। और लार्ज कैप में मान लीजिए अगर कहीं भविष्य में गिरावट आती है तो भी आपका पोर्टफोलियो सुरक्षित रहेगा, आपको उतना ज़्यादा नुकसान नहीं होगा जितना ज़्यादा छोटी कंपनियों की वजह से हो सकता है। तो हमें पीछे भी देखना है, आगे भी देखना है। तो आइए मैं कुछ सजेस्ट करता हूँ आपको, फिर हम आगे दिखाएंगे कि आपको 12 साल 15 साल बाद कितनी अमाउंट लगाने पे आपको एसआईपी मोड पे कितनी धनराशि मिल सकती है। देखिए यहाँ पे कुछ सेक्टर्स मैंने चुने हैं।
एनबीएफसी में अगर देखें तो Bajaj Finance, ये भी लार्ज कैपिटल कंपनी है, निफ्टी फिफ्टी कंपनी है। मुथूट finance, ये भी लार्ज कैप की कंपनी है। ये गोल्ड लोन देने वाली आपको पता ही होगा, ये भी अच्छा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है। Bajaj Finance भी अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है और दोनों मल्टी बैगर हैं। आईटी सॉफ्टवेयर में अगर हम देखें लार्ज कैप कंपनी की, अगर टीसीएस है, इन्फोसिस है, विप्रो है, एचसीएल है, आपको इनमें से किसी एक स्टॉक का चुनाव करना है। एनबीएफसी में आप चाहें तो इन दोनों कंपनियों में से किसी एक का स्टॉक चुनें। आईटी की जो कंपनियां हैं सॉफ्टवेयर की, वो आप टीसीएस, इन्फोसिस, विप्रो, एचसीएल, इनमें से कोई अच्छी चुन लीडर के साथ आप जाएं। एफएमसीजी में जो खाने पीने के पदार्थ हैं हमेशा बिकते रहेंगे और बहुत पुरानी कंपनियां, आज़ादी से पुराने, आज़ादी से पहले कुछ कंपनियां पुरानी हैं, उनमें से जैसे लाइक ब्रिटानिया कंपनी हो गई, आईटीसी हो गई। तो आपको इन सब कंपनियों को जो है किसी एक का चुनाव करना है, चाहे आप मैरिको ले लीजिए, चाहे ब्रिटानिया ले लीजिए, चाहे आईटीसी, चाहे डाबर, जिसमें पोटेंशियल नज़र आए। अच्छी कंपनियां हैं, अच्छा मुनाफा देती रहेंगी भविष्य में। हाउसिंग finance, चूँकि जो हमारा भारत का इंफ्रास्ट्रक्चर है, हर इंसान के पास अपना खुद का घर हो, गवर्नमेंट भी इस चीज़ को बढ़ावा दे रही है। जो मध्यम वर्गीय लोग हैं, छोटे-छोटे आवास जहां बन रहे हैं, बहुत सारे लोगों की कॉलोनियाँ बन रही हैं, जो लोग दस-दस लाख बीस-बीस लाख के घर खरीदना चाह रहे हैं, तो लोन के माध्यम से, तो हाउसिंग finance कंपनियां जैसे कि आवास फाइनेंशियल्स हो गई, कैनफिन होम हो गई, एचडीएफसी तो दिग्गज कंपनी है, बड़ी कंपनी है, इसको भी कंसिडर किया जा सकता है। या फिर एक कंपनी और भी लिस्टेड होने वाली है, होम finance, तो आप आवास को भी कंसिडर कर सकते हैं। कैनफिन होम में क्या है कि ये मोस्टली जो है सैलरीड पर्सन को ज़्यादा इनका एक्सपोजर रहता है, तो काफ़ी अच्छी ग्रो कर रही है, काफ़ी अच्छी रेटिंग है आवास फाइनेंशियल्स की। इनमें केमिकल की कुछ ऐसी कंपनियां था संभावनाएं हैं, दीपक नाइट्राइट हो गई, चाहे आरती इंडस्ट्री हो गई, चाहे आईओएल केमिकल्स हो गए, जो फार्मास्यूटिकल्स के लिए भी कुछ केमिकल्स बनाते हैं और साथ ही साथ जो है स्पेशलिटी केमिकल्स, ये सारे मिले जुले केमिकल्स की कंपनियां हैं और भी कई कंपनियां हैं, तो जो भी आपको पसंद हो उनको आप एक कंसीडर कर सकते हैं। फार्मा में अगर लुपिन, सिप्ला या और भी कोई कंपनियां अच्छी लगे आपको, बैंक्स में आप H D F C bank leader के साथ भी जा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि I D F C first bank भी फ्यूचर में अच्छी ग्रोथ कर सकती है, मैनेजमेंट वाइज बहुत अच्छी बैंक है, तो I D F C first bank भी कर सकते हैं। बंधन बैंक भी देख सकते हैं, बंधन बैंक भी अच्छे फाइनेंशियल्स वगैरह आते हैं। इस प्रकार से मैं आपको बर्जर पेंट्स भी अगर आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो में रखिए। आप इंडिगो पेंट्स या एशियन पेंट्स भी रख सकते हैं। इन तीनों में से किसी एक को, इंडिगो पेंट्स तो खैर अभी लिस्टिंग होने वाली है, अभी इसका आईपीओ ओपन है, तो अगर चाहें तो आप आईपीओ में भी आवेदन कर सकते हैं। आज मेरे ख्याल से इक्कीस तारीख है, बाईस कल, आज दो दिन जो है आईपीओ में आप आवेदन कर सकते हैं। मिला तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं। तो Berger paint, Asian Paints, Indigo Paints या और भी जो कंपनियां बड़ी कमाल की हैं, तो आप इनमें से किसी एक को रख सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में, चूँकि डाइवर्सिफाइड आपको पोर्टफोलियो बनाना है। देखिए अब यहाँ पे जो नेक्स्ट कॉलम यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्री, जिसमें जियो, रिटेल रिफाइनरीज है ना, डाइवर्सिफाइड कंपनी है, तो रिलायंस इंडस्ट्री को आप ज़रूर रखें अपने पोर्टफोलियो में। कुछ न्यूली लिस्टेड कंपनियां जिनका आने वाला भविष्य बहुत अच्छा है, मार्केटिंग की हैं, चाहे वो मोबाइल मार्केटिंग की हो, चाहे डिजिटल मार्केटिंग की हो, जैसे एफ एल इंडिया हो गई, रूट मोबाइल हो गई, और तथा इंडिया मार्ट इंटरमेश, ये भी एक बढ़िया कंपनी, मैंने इस पर वीडियो बनाए हैं, सारे कंपनियों पे वीडियो बनाए। अंबर इंटरप्राइजेस, ये भी एक अच्छी कंपनी है। हैवेल्स इंडिया हो गई, पॉलीकैब इंडिया हो गई, रिलैक्सो हो गया, बाटा हो गया। मैंने कितने सारे आपको सेक्टर्स बता दिए। अब उन सेक्टर्स में अलग-अलग सेक्टर्स के आपको एक-एक कंपनियों का चुनाव करना है और चिन्हित करने के बाद आप पूरा 5 लाख ना डालें। मैं आपको बताता हूँ किस मोड़ पे आप निवेश कर सकते हैं और कितना आपको मुनाफा हो सकता है। आइए चलते हैं। तो मान लीजिए कि बीस हज़ार रुपये आप पर मंथ निवेश कर रहे हैं, आपको जो है उम्मीद है कि एनुअलाइज्ड रिटर्न 25% आपको मिल रहा है, सी ए जी आर रिटर्न 25% जो है साल का आपको मिले, और 15 सालों के लिए अगर आप निवेश करते हैं, आपका जो इन्वेस्टमेंट होगा वो 36 लाख होगा। योर गेन जो आपको प्राप्त होगा वो तीन करोड़ पचपन लाख पंद्रह हज़ार छः सौ छियानवे होगा, और जो मैच्योरिटी अमाउंट टोटल हो जाएगी, जो आपका निवेश भी और जो आपका गेन भी, तीन करोड़ इक्यानवे लाख पंद्रह हज़ार छः सौ छियानवे, यानी three crore ninety one lakh fifteen thousand six hundred and ninety six rupees. तो ये जो अमाउंट है, मुझे लगता है कि करोड़ों रुपए आपके लिए बहुत इनफ है 12 से 15 साल के बीच में। तो गिरी से गिरी हालत में हमने 25% का सी ए जी आर लगाया है। वो इस बेस पे लगाया है कि जो हमारा इंडेक्स है, sensex है, अगर हम वर्षों का इतिहास देखें तो करीब 14-15% उसने खुद सी ए जी आर दिया है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि जिन कंपनियों में हम लगा रहे हैं उन कंपनियों में जो आपका जो निवेश है, यानी एस I P के मोड़ पे 25% तो कम से कम मान के चलिए, तब तो बढ़िया है और आपको इतना रिटर्न मिल जाएगा। बहुत लोग हो सकता है कि असहमत हो कि 25% जो है सी ए जी आर मिलना हो सकता है कि थोड़ा सा मुश्किल हो, परंतु मैं बंधु आपको बता दूं कि मैंने फिर से जो कहा है कि मैं इस चीज़ पे बहुत ही पॉजिटिव हूं कि जो पिछले 40 वर्षों में ग्रोथ नहीं हुई भारत की, वो आने वाले 10 वर्षों में होने वाली है। उसका रीज़न है कि सूचना क्रांति आ गई है, जो डिजिटल क्रांति आ गई है, जो उसकी वजह से बिजनेस में बहुत ज़्यादा ग्रोथ पॉसिबल है। एक ज़माना था आज से 10 साल 15 साल पहले, आपको जो है कोई बिजनेस शुरू करना है तो आपको ना तो कोई पैसा कहीं से मिल रहा है, ना आपको कहीं से कुछ मिल रहा है। आज की तारीख में अगर आपकी प्रोफाइल ठीक ठाक है, आपका सिबिल क्लीन है, आपको इतनी बैंकें हैं, कुछ बैंकें गारंटी लेती हैं, कुछ बैंक्स, कुछ एप्लीकेशंस, कुछ आ, ऐसे एन बी एफ सीज़ हैं जो आपको आंख मूंद के पैसा अनसिक्योर लोन देती हैं, मतलब आपसे कोई गारंटी नहीं लेती। आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए Bajaj Finance है। Bajaj Finance का आप बिजनेस मॉडल समझिए। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको लोन लीजिए, लोन को मैं कभी रेकमेंड नहीं करता। मैं एक बात बता रहा हूँ कि पहले कैसी दुनिया थी, आज की दुनिया कैसी है। आज से 10 साल 15 साल पहले अगर आपको छोटा सा भी लोन लेना होता था तो आप तमाम प्रकार के आईटी रिटर्न्स, अगर आप सैलरी हैं तो सैलरी स्लिप दिखाते थे। आज कोई कुछ नहीं चेक करता, आपका सिर्फ पैन कार्ड डालेंगे, केवाईसी डालेंगे और आपका जो है सिबिल चेक करेंगे, आपका ट्रैक रिकॉर्ड देखा, कोई डिफ़ॉल्ट नहीं है, आपकी एक लिमिट तय कर देंगे, उस लिमिट पे आप चाहे मोबाइल लीजिए, चाहे लैपटॉप लीजिए, चाहे कैश लोन लीजिए, फटाफट ऑनलाइन ही हो जाता है, ना कहीं जाने की ज़रूरत पड़ती है। तो जो दुनिया चेंज हो रही ना, ये आने वाले दस सालों में और बदल जाएगी। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा ग्रोथ की हम संभावना ये उम्मीद कर रहे हैं। साथ ही साथ मैं वकील साहब आपको फिर से कहूँगा और सबसे कहूँगा कि आप पूरा पैसा जैसे पाँच लाख आप निवेश करना चाहते हैं तो उसी पाँच लाख को आप प्रति माह निवेश कीजिए, कई किश्तों में कीजिए, एसआईपी मोड पे कीजिए। उसका रीज़न देखिए, जैसे कि मैं अगर आपको दिखाऊं तो 55% जो है Bajaj finance सीएजीआर दिया है। 10 सालों में Bajaj Finance ने 55% का सीएजीआर दिया है। अब मैं सीएजीआर का पूरा रिटर्न निकाल के दिखाता हूं आपको। यदि मान लीजिए कि आपने एक लाख रुपए 10 साल पहले निवेश किया है, 55% जो है सीएजीआर के हिसाब से आपको पैसा मिल रहा है, आपका पैसा हो चुका है 80 लाख रुपए। तो सारी कंपनियां तो आपको ऐसा रिटर्न देंगी नहीं। तो इस तरीके से आप अच्छी कंपनियों का अगर चुनाव करते हैं, मान लीजिए दस दस बारह स्टॉक्स का पोर्टफोलियो बनाते हैं, इसीलिए मैंने कोई आपको पर्टिकुलर स्टॉक नहीं बताया है, मैं आप पे छोड़ता हूँ, आप इन कंपनियों पे जो रिसर्च कीजिए, क्योंकि आप एक लॉयर हैं, आप एडवोकेट हैं, आप अच्छे से केस स्टडी कर सकते हैं, इन कंपनियों के बारे में जान सकते हैं। एक सधे हुए निवेशक की तरह अगर आप निवेश करेंगे तो आपको करोड़ों भी बन सकते हैं, जैसे मैंने बताया। आप मान लीजिए पाँच कंपनियों में एक एक लाख रुपए डाल दिए, और चूंकि market इतना बढ़ गया, कोई भी कारण आ सकता है भविष्य में, किसी को नहीं पता था कोरोना ऐसा आ जाएगा, कोई फिर से बवंडर आया, आपका पैसा आधा हो गया ना, तो आपका मन नहीं लगेगा काम में, आप जो है टेंशन में रहेंगे। तो मैं नहीं चाहता कि वैसा रहे। आप एसआईपी करते जाएंगे, गिरावट आई और आप माल भरते जाएंगे, तो हमेशा जो है थोड़ी थोड़ी ख़रीदने पे जो है आपका पैसा एवरेज आउट होता जाएगा बजाय लमसम के। तो चलिए मैं आप वीडियो यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। कोई सुझाव ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। फिर से मैं आपको धन्यवाद देता हूँ।